Sridevi 54 साल की हो गई हैं। 13 अगस्त 1963 को उनका जन्म तमिलनाडु के शिवकाशी में हुआ था। श्रीदेवी की पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ी कई ऐसी बातें हैं जो ज्यादातर लोग नहीं जानते। ऐसी ही कुछ बातों को जानने के लिए एक वेबसाइट ने श्रीदेवी के कलीग रहे Shakti Kapoor, Rohini Hattangdi, Shilpa Shirodkar से बात की। जानते हैं उन्होंने क्या बताया। Shakti Kapoor और श्रीदेवी की पहली मुलाकात 1983 में हिम्मतवाला के सेट पर हुई थी। इसे याद करते हुए वे कहते हैं, Rajahmundry में फिल्म की आउटडोर शूटिंग चल रही थी। श्रीदेवी मां और छोटी बहन के साथ सेट पर पहुंची थीं। मैंने देखा कि वे हिंदी नहीं बोल पा रही थीं और अंग्रेजी में बात कर रही थीं। मैं हमेशा देखता था कि वे दूसरी एक्ट्रेसेस की तरह ब्रेक में गॉसिप नहीं करती थीं। वह फॉर्मली लोगों से बात करती थीं और अपनी लाइन पढ़ने में व्यस्त हो जाती थीं। मैंने हमेशा उनका सम्मान करता आया हूँ। मैं हमेशा अपनी चेयर उन्हें दे देता था। बकौल Shakti Kapoor, जितेंद्र को हिम्मतवाला के दौरान श्रीदेवी का परफॉर्मेंस इतना अच्छा लगा कि उन्होंने डायरेक्टर के राघवेंद्र राव से कहा कि वे अपनी सभी फिल्मों में उन्हें और श्रीदेवी को ही कास्ट करें। शायद यही वजह थी कि हिम्मतवाला के बाद राव ने दोनों को जानी दोस्त, जस्टिस चौधरी, तोहफा, सुहागन, धर्माधिकारी और दिल लगा के देखो जैसी फिल्मों में कास्ट किया। इतना अच्छा लगा कि उन्होंने डायरेक्टर के राघवेंद्र राव से कहा कि वे अपनी सभी फिल्मों में उन्हें और श्रीदेवी को ही कास्ट करें। शायद यही वजह थी कि हिम्मतवाला के बाद राव ने दोनों को जानी दोस्त, जस्टिस चौधरी, तोहफा, सुहागन, धर्माधिकारी और दिल लगा के देखो जैसी फिल्मों में कास्ट किया। दिल लगा के देखो जैसी फिल्मों में कास्ट किया।